दोस्तों, अगर आपको आपके आईफोन में इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन नहीं आती है, शो नहीं हो रही है, प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने आईफोन की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहां पर आपको क्लिक करना है नोटिफिकेशंस पर। नोटिफिकेशंस पे क्लिक करते ही मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस। यहां पे नीचे की साइड आपको ऐप्स की लिस्ट दिखाएगा। ओके, तो यहां पर आपको इंस्टाग्राम ढूंढ लेना है। ये रहा इंस्टाग्राम, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करते ही अगर आपको इस टाइप से ये ऑफ दिखा रहा है तो सबसे पहले तो आप इसको ऑन कर दीजिए, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। ओके, बट अगर इसको ऑन कर दिया या फिर ये पहले से ऑन है तब भी नहीं आती है नोटिफिकेशन, तो क्या करेंगे, यहाँ पे अलर्ट्स नाम से एक सेक्शन दिख रहा है, यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं, lock screen, notification centre, banners. तो ये देख लीजिए, ऐसा तो नहीं ये तीनों सेलेक्टेड ही ना हो। अगर सेलेक्टेड नहीं है तो जिस जिस टाइप की नोटिफिकेशन चाहिए उस उस पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। या तो फिर आ, सब पे ही क्लिक कर दीजिए तो सारी टाइप की आएंगी। अगर किसी टाइप की नहीं चाहिए, जैसे मान लेते हैं बैनर्स नहीं चाहिए या फिर लॉक स्क्रीन नहीं चाहिए, तो आप इस पर बंद कर देंगे क्लिक करके, हाँ। या फिर नोटिफिकेशन सेंटर नहीं चाहिए तो इसको क्लिक करके नहीं सेलेक्ट करेंगे, चाहिए तो क्लिक कर लीजिएगा। ओके, जैसे ही क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर भी नहीं आ रही है तो आप क्या करेंगे, नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, यहां पर इंस्टाग्राम नोटिफिकेशन सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करते ही आपको पॉज ऑल का एक ऑप्शन दिखेगा, आपके में ये इस टाइप से ऑन होगा, ठीक है, जितना भी मिनट लगा हो, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इसको क्लिक करके बंद कर देना है। जैसे ही बंद कर देंगे आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर भी नहीं सही होती है तो आप क्वाइट मोड पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे आपके में क्वाइट मोड ऑन होगा, इसको सिंपली बंद कर दीजिए यहाँ पे, ओके, टर्न ऑफ पे क्लिक कर दीजिए, बस ये बंद हो जाएगा और उसके बाद आपको नोटिफिकेशंस आने लगेंगे, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। ओके, लेकिन अगर आपको नोटिफिकेशन आने लगती है बट जो उसका कंटेंट है वो नहीं दिखाता है कि नोटिफिकेशन क्या है, तो आप यहाँ पे आएंगे वहीं पे, ठीक है, मतलब ऐप पे क्लिक करेंगे, इंस्टाग्राम पे, शो प्रीव्यूज नीचे एक ऑप्शन दिखाएगा, इस पे क्लिक करके आप व्हेन अनलॉक्ड पे क्लिक कर लीजिएगा। ओके, इससे जब आपका फोन अनलॉक्ड होगा, आप चला रहे होंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो उसका कंटेंट भी आपको दिखेगा। अगर आप ऑलवेज पे क्लिक कर देंगे तो फिर हमेशा दिखेगा, चाहे आपका फोन लॉक हो या फिर अनलॉक्ड हो, आपको नोटिफिकेशन कंटेंट भी दिखेगा। तो जो भी चाहिए आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।